हेलो एबिवान मैं हूँ प्रिया एंगें विलकम बाक तो माइ चैनल ब्रेणी रामे बास कम प्रिया की रसली तो आज मैं जो आपको रेसिपी बताने वाली हूँ वो है मैगी हम जनरली मागी को बॉयल करके ऐसे हिखा लेते हैं बट हम यह नहीं जानते कि मागी की तने सारे वर्जिन्स हैं लेकिन मैं जो आपको आज मैगी जिखाने वाली हूँ उसके लिए आप कितना पैसा खर्च करके एक थेले वाले के पास जाते हूँ तो मैं जो आपको जिखाओंगे कि बहुत ही सिंपल तरीके से आप वो मैगी अपने घर में कैसे बना सकते हैं सिर्फ जरा सा टाइम निकाल करके और धेर सारी सबजिया ला करके I know मैगी का नाम सुनते ही आपके मुँमें पानी आ रहा होगा तो इसलिए मैं आपको जादा इंतजार नहीं करवा रही हूं और जल्दी से मैं आपको लिए चलती हूं कि कैसे बनाते हैं वेजिटेबल मैगी So अब चले मैगी नी बनाना है क्या वेजिटेबल मैगी बनानी के लिए आपको चाहिए रफली चॉप किये हुए अनियंस इनको मैंने बस क्यूब्स में काटा है एक बार ये टेल में जाएंगे तो इनकी जो स्लाइसे इवो अलग हो जाएंगे यहां भी लिया है मैंने श्रेड किया हुआ कैबिज श्रेड कियी श्रिमला मिर्च बेल पेपर ग्रीन बेल पेपर कुछ मटर के बनी और हाफ और तोमाटो मैंने हाफ टमाटो को, अगर आपके पास छोटे साइस का टमाटर है तो आप उसे पूरा कट कर सकते हैं, मेरे पास जो टमाटर का साइस था वो काफी बड़ा था, इसलिए मुझे इतना जादा टमाटर नहीं डाला था अपनी मैगी में, तो मैंने इसको हाफ करके, हाफ कट कि यहाँ पर लिये हैं मैंने दो स्लाइसे ऑफ मैगी, ट्वेल रुपीज पाकेट का मैंने यहाँ पर दो पाकेट लिया है और उसी के अकॉर्डिंग मैंने लिया है दो मसाले के सैशेज, और मैगी को बनाने के लिए मैं ले रही हूं पुकिंग रिफाइन ओईल, साथ में हम लगेगा जरा सा नमक, तो आई स्टार्ट करते हैं वेजिटेबल मैगी बनाने की प्रोसेस, सबसे पहले मैंने चड़ाई एक कढ़ाई, मैं इसकी गैस चला दूगी, यहाँ पे मैं दो से तीन टेबल स्पून को किंग ओईल डाल रही हूं, आपको जादा कुकिंग ओईल इसको हम एक टेंपरेचर पे आजाने तक वेट करेंगे, इंग्रीडियन्स में मैं आपको एक चीज इंपॉर्टन बताना भूल गई, आपको मागी बनाने के लिए लगेगा, टू कपस ओ वाटर, यह है पानी और इसके लिए जो मैंने कप यूज किया है वो यह है, यह यह इतना बड़ा कप है, अराउंड तू हंड्रेड एमिल का होगा यह कप, इतने कप में मैंने दो कप पानी लिया है, तो हमारा जो तेल है वो गरम हो चुका है, अब हम इसमें डालेंगे सबसे पहले, प्यास, और इसको एच्वे से सौटे करेंगे, इन प्यास को जादा नही ब्राउन करना है, बस हलका सा यह पिंकिश टाइप के हो जाएं, तब हम इसमें डाल देंगे अपनी अगली सबजी, वो मैं बताती हूं क्या है, आप देख सकते हो कि यह अज़ा कलर, बेबी पिंक कलर का हो गया है, और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आपको इसे क्योंकि यह तेल में जाने के बाद ही इसे स्लाइस बन जाएंगी, आप देख सकते हैं कि इसे अच्छी स्लाइस निकल के आ गई है, तो यह थोड़ा से बड़ी स्लाइस टाल की खाने में अच्छी लगती है, अगर आप चाजी टेरियन हैं तो, बस इनको इतना सा ही चलाना दीजें, तो आप दूर से चलाएगा चुकि यह जो मतर है वो फूट के उड़ते हैं, तो आपको मूं में उड़ सकते हैं, तो आपके जो प्यारे प्यारे चेहरे हैं, उनमें खिद्र ना हो, उससे बचने के लिए थोड़ा सा पीछे हट के चला सकते हैं, और हो सके तो हेल मेट पहन के चला, यह जादा अच्छा रहेगा, अब हम इसमें डालें के अपनी नेक्स्ट वेजटेबल विच इस टमीटोस, और समीटोस जालने के तुरंट बाद आपको इसमें डालना हैं, एराउंड हाफ और यह छोटा चमच का आधा चमच सिख मटर को पकने के लिए, आपको टमाटर हलके से सॉफ्ट लगने लगें, तो आप इसमें डाल दीजे अपनी कैपसिकम, इसको हमें ठीवाजा पकाना है, आपको तू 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 त्री मिनिट्स आप दीखेंगे कि जो यह कैपसिकम है, वो हलका साथ सॉफ्ट एंटेंडर होने लगी है, इस मोमेंट पर हम डाल देंगे अपनी कैपसिकम, और इसको अच्छे के सॉटे कर देंगे, इसमें हमने खुछ भी मसाले नहीं लिये हैं, जासा कि मैंने आपको इंडिजियन्स के टाइम पे दिखाया था, क्योंकि हम जो मैगी मसाले यूज करें हैं, वो अरड़ी इतना अच्छा होता कि आपको और कुछ मसाले डालने की जरूरत ही मिले पड़ती, बस अब आपको इसको इस ती तरह से थोड़ देर तक पकने के लिए छोटेंगा है, एक चीज मैं आपको बता देती हूं कि अगर आपको वेजिटिबल्स में लेक शिमिला मिर्च मैंने थोड़ा सा बड़े सा क्यों मिजे शिमिला मिर्च बहुत जादा पसंद है, तो आप इसे छोटा चॉप करकी एकदम फाइनली चॉप करकी भी डाल सकते हैं, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, और वेजिटिबल्स आपको जो एक्स्ट्रा पसंद हैं, लाइक ग्र इसे डालेती हैं, तब उसे डालेंगे अपना पानी, जो हम कर दालाजेंगे मैगी मसाला के दाल दिजिए इस साउनें में थि LEIK Earle के दाल के दूर्डी मुःटियो जाने येक न दाल को दॉरिटि एसने टाहिवा सब्सें न करने 이후 टरीक जाए अब आप देख सकते कि इसमें हल्का हल्का बोईल आना शुरू हो रहा है जब यह बॉल ने लगे तब हमें अपने मैगी को इसमें डाल देना है इस तरीके से आप थोड़ा सए से तोड़ करके डाल दीजें जो जो मागी को सलोब करना बहुत जादा पसंद इसलिए बहुत ज पकचाएगा नाउ यू केन सी कि कितना अच्छा ही इसमें टेक्स्च्चर आ रहा है ये काफी अच्छे से पक रही है बस एकदम अच्छे से ड्राय हो जाए फिर हम इसकी प्लेटिंग करेंगे अब हम इसको प्लेटिंग करते है अब हम इसको प्लेटिंग करते है So, कैसी लगी आपको मेरी मागी की रेसिपी मुझे कॉमेंट करके बताएए कि आपको और कौन-कौन सी रेसिपी मुझसे सीखनी है अगर आपको ये रेसिपी फ़संद आई तो लाइक का बटिन प्रेस कर दीजे मेरे चैनल को सब्स्राइब पर दीजे और नोटिफिकेशन बेल दमाना बिलकुल मत भूलेगा वरना आप मेरे वीडियो नेक्स ताइम से मिस कर देंगे और मैंने अपने अप रेगिलर अपडेट के लिए मुझे मेरे इंस्टेग्राम फेस्बुक अकाउंट में फॉलो कर सकते हैं मैंने उसका लिंक नीचे दिस्रिप्शन बोक्स में दिया हुआ है मिलती हुमें नेक्स थर्जडे इसी तरह की एक लाजवाब रेसिपी के साथ और अज आज आवेस से बाद सॉल बाद सी यू नियच अनल वीडियो वीडियो बी पॉस्टिव स्टे हापी